हेलो प्यारी बच्चों कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे बच्चों इस वीडियो में हम डिस्कुस करेंगे सेर्ट के द्वारा शुरू किये गए पठन अभियान के तहट क्लास थर्ड की मार्च की वर्कशीट नमबर फिफ्टी फोर जो की 25 मार्च 2022 की वर्कशीट है और इसका थीम है बच्चों टाइम आप यहां अपना नाम लिखेंगे और यहां आप अपनी टीचर का नाम लिखें हैं आओ समय देखना सीखें तो बच्चों काम करने के समय का पता आप कैसे लगाते हैं आप घडी देखते होंगे जरूर हाँ हम समय देखने के लिए घडी का इस्तमाल करते हैं आप अगर ध्यान से देखें तो घडी में संख्याएं कहां से कहां तक लिखी होती हैं तो हम तो यहाँ पर बना देंगे. घड़ी कुछ ऐसी दिखती है, यहाँ पर होता है संख्या बारा, यहाँ पर तीन, यहाँ पर छे और यहाँ पर नौ और इसके बीच में 1, 2, यहाँ पर 4, 5, यहाँ पर 7, 8, यहाँ पर 10 और 11. यह संख्याएं होती हैं और बीच में 2 संख्याएं बेर लिखी यहां को है, तो इस तरे के आप गड़ी बनाएंगे आप और इसे बाद पूशा हूए आपने यहां तक संख्याए क्षा हैं अब इसके बाद देखते हैं, आगे हमसे कह रखा है कि क्या आप जानते हैं कि आम तोर पर घड़ी में दो मुखी सुईयां होती हैं, बड़ी सुई मिनट को दिखाती है और छोटी सुई घंटे को दिखाती है उधारन के लिए साथ वाली घड़ी को इस घड़ी को आपको ध्यान से देखना है यहां बड़ी सुई बारा पर है यानि ये वाली जो सुई है ये बड़ी है और छोटी सुई तीन पर है यानि ये वाली जो सुई है वो छोटी है इसका अर्थ ये हुआ कि घड़ी में तीन ब फिर एक गंटे बाद 4-5 पर आ जाएगी फिर एक और गंटे बाद 5-6 पर आ जाएगी तो इस तरीके से हर एक गंटे में जो छोटी वाली सुई है वो अपनी एक-एक संख्या बदलती रहती है रमा जी एक महनती महिला है जो घर और बाहर के कामों को बखू भी करती है नीचे उनकी दिन चर्या की एक जलक दी गई है आप घड़ी में सुईयों की स्थिती देखकर समय बताईए देखिए ये वाली चोटी सुई है यानि की 6 धंटे हो रहे है और बड़ी वाली सुई 12 पर है इसका मतलब 6 बच के 0 मिनट हो रहे है ठीक है ये उनके सुबह उठने का समय खाना बनाने का समय कब है छोटी वाली सुई एक पे है तो एक लिखेंगे और बड़ी वाली सुई जब 12 पर होती है तो उसके पीछे में अपने आपी 00 लगा देते है यानि सिर्फ एक बज रहे है खरीदारी करने का समय देखो छोटी वाली सुई कहां पे है बच्छो पां बनाने का समय एक बजए है खरीदारी करने का समय पांच बजए है और सोने का समय दस बजए है अब आपके पेडएंच के लिए सुझाओ कि घड़ी में समय देखकर बताने के लिए बच्चो को प्रेरित कीजिए विद्ध! आप सभी कोई अप्स ही वर्क्षीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी और बच्चों कर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें थैंक यू